नमस्कार मैं हूनेहा साहीन बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 9 अक्टूबर दिन बुधवार खबरों के ओर बंडे से पहले सबसे पहले नज़र डालते हैं सुर्ख्यों पर आज है शागे नौर रात्र का सात्वा दिन मा काल रात्र की होगी पूजा रचना मा की आराधना से भैका होता है विनास तेज गाडियों के रफ्तार पर लगेगा ब्रेक दिसंबर से तेज गाड़ी आप नहीं दोड़ा पाएंगे परिवहन विभाग गती सिमा करेगा तै ब्यार सिक्षा परिज्रा परिसत की नई पैल 75,286 सरकारे स्कुलों को मिलेगा नई किताबे कहानी विज्यान गड़ीत की नई पुस्तके होंगी उपलब ब्यार के फर्जी सिक्षकों की खायर नहीं फर्जी सिक्षकों पर दसराबाद होगी कारवाई सिक्षा बंतरी सुने इलखुवार ने दी जानकारे मनोज बाचवेई की फिल्म को मिला राष्टिय पुरुसकार फिल्म गुल मोहर को मिला राष्टिय पुरुसकार आवाद पाने पर मनोज बाचवेई ने जताई खुसी और दसारा में अपने बच्चों का रखे खास ख्याल, मेले या भीड़ भाड़ वाली जगों पर थामे रखे अपने बच्चों का हाथ दिल्नी में भारत और बांगलादेश के बीच दूसरा T20 आज अरून जेटली इस अश्टेडियम सजधज करता याज दिल्नी में भारत और बांगलादेश के बीच दूसरा T20 आज अरून जेटली इस्टेडियम सजधज करता याज सीरीज अपने नाम करने पर होगी भारत की नजर अब खबरे बिस्तार से भारतिये तिबद सीमा पुलिस बल आईटी विपी ने कॉंस्टेबल पदो पर भरती के लिए एक नया नोटिफिकेशन जाने किया है आवेदन परकिरिया 8 अक्टूबर 2024 से सुरू हो चुकी है और अंतीमति थी है 6 नवंबर 2024 कुल 545 पदो पर उमिद्वारों की भरती की जाएगी हलांकि रिक्तियों की संख्या स्थाई और इसे बाद में बदला जा सकता है आवेदक की नियूंतम आयू 21 वर्स और अधिकतम आयू 27 वर्स होना चाहिए जिसकी गर्णा 6 नौवंबर 2024 के अधार पर की जाएगी उमिद्वारों को मानियता पराप्त बोर्ड से 10 वी पास होना जरूरी है इसके अलावा कानिडेट के पास valid heavy duty driving license होना जरूरी है इसके अलावा उमिद्वार को physical standard और medical standard को पूरा करना होगा जो notification में दे गई है आवेदन करने के लिए उमिद्वार ITBP के अधिकारिक वेबसाइट हमारे स्क्रिन पर दिखाएगा है वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं आज शरदी नौरात्र का सात्वा दिन है आज का ये दिन मा कालरात्री को समर्पित है मा दुर्गा के सौरूप की पूजा की जोरो सोरो से तयारिया चल रही है हिंदू मानेताओं के मताबिक मा कालरात्री अपने भक्तों की कष्ट को दूर करती है यदि भक्त सची मन से मा के आराधना करे तो उनके च्छाएप पूरी हो जाती है मा काल रात्री की पूजा से भय का विनास होता है और कई तरह के विखने दोर होते हैं साथ ये भक्तों को मोक्ष की प्राप्ती होती है दिसंबर से बियार की सडकों पर चलने वाली तेजी रफ्तार गाड़ियों पर ब्रेक लगने वाला है राज्यों में बरती सडक दुरगटनाओं को द्यान में रखते हुए परिवान विभाग ने गती सिमा ताय करने के नर्देश में एक मतपूर कदम उठाया है विसीस कमेटी इस काम को अंतिम रूप देने के लिए तेजी से काम कर रही है और इसके रिपोर्ट नवंबर के अन तक आने के उमिद है इस कमेटी के अध्यक्षता परिवहन विभाग के सचीव कर रहे हैं जबकि याता यात एडी जी उपाध्यक्ष है इसमेराजी के परिवहन आयुक्त पत निर्मार विभाग, ग्रामीड कारे विभाग, बिहार राज्य पत विकास निगम और पुलिस निर्मार निगम सहित अन्यमयत पूर अधिकारी सामिल है परदेश सरकार मेरा परखंड मेरा गौरब परतियोक्ता आयूजित कर रही है इस परतियोक्ता के तरद आपके अपने परखंड के अंदेखे परियाटन अस्थल के बारे में बताना होगा अच्छा करने वाले परथम परतियोगी को 50,000 दूसरे नमबर पर 45,000 और तीसरे नमबर के परतियोगी को 35,000 रुपए दिये जाएंगे परतियोक्ता में भाग लेने के लिए आपको टूरिज में बिभाग के वेबसाइट हमारे स्क्रीन पर दिखाये गए वेबसाइट पर जाना होगा भाग लेने वाले उमिद्वारों को अपने परखंड के अंधे के परियाटन अस्थल की 3 फोटो जिसकी साइज 10 MB परति फोटो होनी चाहिए अपलोड करनी होगी और एक वीडियो 30 सेकेंड जिसकी अधिक्तम से आई जे 100 MB परति वीडियो हो अपलोड करनी होगी परतियुकता की आखरी तारीक एक नौवमबर है बिदे दिन ब्यार के सिक्षा मंतरी सुनील कुवार ने कहा कि जिन सिक्षकों ने फरजी परमार पत्रों के अधार पर न्युक्ति पाई है उनके खिलाब सत्त कारवाई की जाएगी ये कारवाई दश्रहरा के बाद सुरू हो जाएगी जब जाज रिपोर्ट जारी होगी परकिरिया को तेजी से पूरा किया जाएगा मंतरी ने जोर देकर कहा कि सिक्षकों को साल में दो बार पर सिक्षड दिया जाएगा जिससे उन्हें आधुनिक सिक्षड पधतियों से ओगत कराया जा सके राजानी पटना के ग्यान भवन में अगामी 22 और 30 सक्टूबर को ट्रेबल और टूरिज्म फेर का आयूजन किया जाएगा पर्याटन सचीव लोकेस कुमार सिंग ने हाली में हुई एक समिक्षा बैठक में विभागी अधिकारियों को टीटीएफ के सफल आयूजन के लिए निर्देशित किया है उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि सभी बैभाग के पदादिकारी और कर्मी इस आयूजन में सहभागिता दे ताकि इससे सफल बनाया जा सके बदादे कि इस मिले में देश विदेश के कई परतिनीधी सामिल होगी जिसमें बिहार के परियाटन अस्थलों का परचार परसार किया जाएगा समिक्षा बैठक में पदादिकारियों को ये भी मिर्देश दिया गया है कि वे नवंबर माह तक बजट का 45 फिस्दी खर्च करें बिहार के बकसर जिले के बरंपुर परखंड में कांट गाउ में जेके सिमिन्ट कमपनी का नया प्लांट अस्थापित होने जा रहा है 65 एकर जमीन पर बनने वाले इस प्लांट का अनोसी बहार सरकार द्वारा जारी कर दिया गया है और ये 2025 की अंत तक उतपादन सुरू करेगा इस पर्योज़गा से लगबग 250 लोगों को रोजगार मिलेगा और इसका सलाना उतपादन छमता करीब 30 लाग टन होगी अनुमानित लागत 588 करोड रुपए होगी जिसमें छितरे के विकास के लिए भी कमपनी निवेस करेगी राजभर के 75,286 सरकारी स्कुलों में अब बच्चों और सिक्षकों के लिए नई किताबे उपलब्ध होगी इसके अलावा तकनीकी सिक्षड संस्थानों में पर्विस के लिए परतियोगी परिक्षा की तयारी कर रहे है शात्रों के लिए भी बैतरीन किताबे मिलेंगी इससे बच्चे अपने विद्याली में रहकर ही तयारी कर सकेंगे इस पहल का सबसे बड़ा फाइदा उन बच्चों को होगा जो महंगी किताबे नहीं खरीद पाते हैं पुस्तकाले में उपलब्ध किताबे न सिर्फ ज्यानवर्धक करेगी बलकि बच्चों को अपनी पढ़ाई में भी मदद करेगी बिहार सिक्षा परियोजना परिसद ने इसके लिए पूरी तयारी कर ली है बिहार सरकार ने सड़क सुरक्षा और ट्राफिक जाम की समस्य से निपटने के लिए एक मैत पूर कदम उठाया है बिहार सरीफ और गया में ट्राफिक विवस्ता को पूरी तरह से नया रूप दिया जाएगा हाली में किये गया ट्राफिक सर्वी की रिपूर्ट के अधार पर इन सहरों में कारियोजरा बनाई जा रही है विकास आयुक तो चैतन ने परसाद की अध्यक्षता में बनाई गई विसेस कमेटी हर दो महीने में सडक सुरक्षा की उपायों की समिक्षा करेगी सर्वी में जाम के स्पॉर्ट और सडक दुरगटनाओं के ब्लैक स्पॉर्ट चिनित किये गया है पुलिस परिवहन और पत्थ निर्माड अधिकारियों के साथ मिलकर इन समस्याओं का समधान निकाला जाएगा ब्यार के मनूज बाचपेई की फिल्म गुलमोहर को नैसनल आवार्ड से नवाजा गया है मनूज बाचपेई ने इस अवार्ड को पाने पर खुसे जताते हुए खुद को भागिस्साली बताया उन्होंने कहा कि अच्छा मैसूस कर रहा हूँ क्योंकि नैसनल आवार्ड जैसी जगा पर आकर एक छोटी से फिल्म जिस तरह से अपनी उपस्तिती दर्च करवाती है ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है हमारे लिए कहा कि जब मैं अपनी जीवन में रंग मंच कर रहा था तो कहता था कि एक बार ये मिल जाए तो जीवन धन्य हो जाएगा आज उपर वाले के किरपासी चौती बार मुझे गुल मोहर के लिए निशनल आवाट से नवा जागा है वर्सप ने कॉलिंग के लिए बहुद श्रांदार फिशर लाया है इस नए फिशर की मदद से यूजर चैट इंटरफेस में ही कॉल लिंक क्रियेट कर सकते है चैट अटाश्मेंट सीट में एक नया सौटकॉट उपलब्ध है जोसे अटाश्मेंट आइकन पर टैप करके अक्सेस किया जा सकता है इससे कॉलिंग लिंक बनाने की परकिरिया जो है तेज हो जाएगी ये फिशर अभी बीटा यूजर्स के लिए उपलब्ध है यूजर्स अपनी पसंद की थीम या कलर का अच्छायान कर सकते है ब्यार के पच्चिम चंपारन जिले में नेपाल बॉर्डर परिस्तित वालमी की टाइगर रिजर्ब में जंगल सफारी को फुर्सिय सुरू करने की तयारी है पर्सासन के अनुसार सफारी अक्टूबर के पहले सब्का में सुरू होने वाली थी लेकिन बारिस के कारण निर्मार काम में देरी हुई विदेदिन वनश्यतर अधिकारी राजकुमार पास्वान ने बताया कि सभी तयारिया अंतिम चरन में है और यदि सब कुछ ठीक रहा तो 15-15 अक्टूबर के बीच जंगल सफारी जो है सुरू कर दी जाएगे इस दोरान परियाटक ना केवल बाग और तेंदू जैसी जीओ को देख पाएंगे बलकि बोटिंग और साइकल सफारी का भी आनंद ले पाएंगे रभी मौसम के बीच परदेश सरकार किसानों को कई रभी फसलू की बीच अनुदानित दर दे रही है आप इसका लाब उठा सकते हैं इसके लिए आपको DVD के पोर्टल हमारे स्क्रीन पर दिखाएगा है इस पोर्टल पर जाना होगा यह आवेदन आप अपने Android फोन, कम्प्यूटर या Common Service Center वसुधा किंद्र या Cyber Cafe के जरी भी कर सकते हैं आवेदन की अंतिम तारीक है 15 नावंब तो अंतिम तारीक से पहले आवेदन करना सुनिश्चित करें इससे संबंदित सटीक और अधिक जानकारी के लिए आप नजदी की क्रिसी समनवैक, परखंड, क्रिसी पताधिकारी या जिला क्रिसी पताधिकारी से भी संपर कर सकते ह फसलों के बीज का मुल्लिदर और अनुमान्य अनुदान रासी का बिवरन आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं राज्जी के 161 सहरी निकायों में कचरी के निस्तांतरण के लिए 24 कलश्टर बनाये जाएंगे जिससे कचरा संखरन और परसंस्करण किया जाएगा नगर विकास मंतरी नितिन नवीन ने बताया कि एकिकरित ठोस कचरा परबंधन योजना के तहट सूखे और गिले कचरे का ब्यग्यानिक परबंधन किया जाएगा अगले तीन से छे महिने में काम सुरू होगा पतना में बायो मिथिनेशन और वेश्ट टू एनरजी प्लान अस्थापित किया जाएंगे आगे उन्होंने बताया कि मेट्रो परिशालन दोजार चबबीस में सुरू करने की योजना है जबकि स्मार्ट सिटी परियोजनाओं का 74 परतिसत काम पूरा हो चुका है नगर विकास व्यभाग में श्रहरी विकास योजना की रासी जीलो को भिंजदी है और व्रिधा आस्रम खोलने की भी योजना है भारत में नौरातरी का त्यवहार सुरू है जिसमें 13 अक्टुबर को दसहरा होगा दसहरा पर्भ भगवा का हाथ हमेशा थामे रखें ताकि वे खो न जाएं मेले में भीड होती है इसलिए बच्चों को नजर से दूर नहीं होने दे दूसरी बात ये कि बच्चों की जेब में एक पर्ची रखें जिसमें उनका नाम घर का पता और मोबाइल नंबर लिखा हो इससे अगर बच्चा हो जाता है तो कोई मदद कर सकता है इस तरह की सावधानियों से आप बच्चों का मजा और सुरक्षा दोनों सुनिश्चित कर सकते हैं राजे के अंचल कारियालियों में दाखिल खारिज के लगबग 6 लाक मामले लंबित हैं इन लंबित मामलों का आसर जमीन के दस्तवेजों की अधियतन पर पड़ रहा है साथी डिजिटाइजड जमबंदी में सुधार और छुटी हुई जमबंदी को आनलाइन करने के परकरिया भी काफी धीमी चल रही है राजस्वय अंभुमी सुधार विभाग ने सभी अंचल अधिकारियों को नर्दीश दिया है कि वे नवंबर तक करीब 70 फिस्दी मामलों का तौरित निप्टारा करें इसके अतरिक परिमारजन प्लस पोटल के तहत 50 फिस्दी आवेदन को अक्टूबर के अंध तक निप्टाने का लक्ष रखा गया है हलांकि आवेदन में तौर्टियों के कारण मामलों में देरी हो रही है इसके साथ ये पारदर्सिता बढ़ाने के लिए बिभाग ने एक नया पोटल विक्सित किया है जहां अंचल अधिकारियों को अपने कामों की परकती की रिपोर्ट अपलोड करने का अनर्दी इस दिया गया है सिक्षा बिभाग की आपर मुकि सच्यू एस सिदार्थ जो अपने साथगी पोड़े बेवहार के लिए मस्फूर है वे बिते दिन गया जिले के बारा चट्टी परखंड में इस्तित मद्धि विद्याले कठोतिया पहुँचे इस दौरान उन्होंने न सिर्फ बच्चू के साथ बैठकर मध्यान भोजन किया बलके स्कूल में चल रहे अध्याले के जर जर भौनों का निरकशुर करते हुए सिक्षकों को आश्यक दिस आनर्दीस दिये बिहार में मौनसुर अपने अंतिम चरण में आ चुका है प्रदेश में एक बार फर से तापमान में थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है अलांकि प्रदेश में कुछ जगों पर छिटपुट वर्सा की संभावना जताई जा रही है आज प्रदेश में अधिकतर जगों पर मौसम सुस्क रहने की बात कही गई है अलांकि एक या दो जगों पर छिटपुट वर्सा हो सकती है प्रदेश में दक्षिड पुर्व भाग में एक या दो अस्थानों पर मेगरजन या वजरपात की संभावना के बीच अलो अलोट जारी किया गया है आज प्रदेश में अधिकतम तापमान 32-34 डिग्री वही नियुंतम तापमान 24-28 डिग्री रहने की संभावना है बक्सर जिलारे बिहार विकास मिसंद्वारा जारी अगस्त और 24 के जिलावार रैंकिंग में पर्थम अस्थान हासिल किया है डे मनसुल अगरवाल ने बताया कि बक्सर ने अश्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना में 89.4 परतिसत और मुख्यमंतरी निश्चाय एंसहायता भत्ता योजना में 68.5 परतिसत का उतक्रिष्ट परदर्सन किया है इसके अलावा कुसलीवा कारिक्रम में 73.4 परतिसत और हर खेत तक सिचाय का पानी योजना में 75.4 परतिसत की उपलब्दी के साथ बक्सर ने राज में ओवल अस्थार पराप्त किया है अन्नी योजनाओ जैसे हर घर नल का जल और ठोस अपसिष्ट परबंधन में भी बक्सर ने अच्छे अंग पराप्त किया है बिहार के मुंगिर की कल्यारपुर गाव में स्तित बड़ी दुरगा देवी का पंडाल इस साल भी आकरसर का किंदर बना हुआ है पिछले 307 वर्षों से पूजा की जा रही इस देवी की परतेमा के लिए हर साल लाखों सरदाल हुआते हैं मान सरुवर परवत बारज योतिलिंग और दुबई के बुर्जे खलीवा के जहलक देखने को मिलेगे पंडाल की उचाई 150 फिट होगी जिसमें 5000 बास का उपयोग किया चाएगा मंदिर समीती की सदस से ने बताया कि पंडाल में LED लाइट और लेजर लाइट की ववस्ता की गई है जिससे गाउं जगमागा उठेगा इस भावे नर्वार में लगबग 2 करोर रुपए की लागत आई है जो सब्तमी तक पूरा हो जाएगा अब बात कर लेते हैं भारती राश्टी किरकेट टीम और बांगलादेश राश्टी किरकेट टीम के बीच होने वाले T20 सिरिज के दूसरे मैच की जो आज दिली के अरून जेटली एश्टेडिया में खेला जाएगा बतादी कि पहले T20 में भारत ने बांगलादेश को साथ विकिट सहर आया जहां बांगलादेश ने पहले बल्लेबाजी करते हुए सिर्फ 127 रन बनाये भारती टीम ने इसे 11.5 ओबर में ही हासिल कर लिया जो से उन्हें एक सुनने की बढ़त मिली है अब टीम इंडिया की नजरे दूसरे मैच में जीत के साथ सिरीज पर कपजर जमाने पर है वही बांगलादेश के टीम इस बार वापसी करने और सिरीज को एक-एक से बराबरी पर लाने की कोशिस करेगी ये मैच दोनों टीमों क जित हासिल करेगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएएगा आम आपने पार्टी ने भी एक सिट जिती है, साथ सिटे निर्दलियों के खाते में गई है। आप जाते परमार पत्र भौतिक सत्यापन के बाद ही जारी किये जाएंगे, ये कदम खास कर OBC के नौन करीमी लेयर परमार पत्रों के मामले में उठाया गया है, जहां फरजीवानों की आसंगा बढ़ गई थी। दोक्टर चुंदर सेखर सिंग ने बताया कि कई ऐसे मामले उजाकर हुए हैं जिनमें श्रफत पत्र देकर परमार पत्र बनवाए गया थे, जिसके बाद ये निर्ण लिया गया है। अब नई विवस्या के तथ आवेदकों के निवास स्थान के करमचारियों से रिपोर्ट ली जाएगी, जिससे फरजीवारे पर अंकूस लगाया जा सके। साथ ये अंचल करमचारियों की जवाब देही भी तैकी जाएगी, बतादी पटना जिली के सभी 23 अंचलों में काउंटर खोले गए हैं जहारोजाना 20-30 आवेदक जाती परमार पत्र के लिए आवेदन करते हैं। आजे के दिन वर्स 1877 में समाजी कारिकरता, स्वतंतरता, स्विनानी और साहितिकार, पंडित, गोप बंधु दास का जनम हुआ था। सदारों का समेत, एसे सी जैसे अन्ने परत्योगी परिक्षाओं में काम आएंगे, सवाल इतिहास, बिहार, स्पेसल, वज्यान, करिंट, अफ्यर्स और भुगोल से रहेंगे, पूछेगे पाचु सवालों में आपने कितना सही उतर दिया, यह हमें कमेंट करके जरूर बता का नाम नहीं है, उप्सन ए है लालू यादो, उप्सन बी है नितीश कुमार, उप्सन सी है तेजस्वी यादो, और उप्सन डी है उप्युक्त सभी, इसका सही अंसर होगा नितीश कुमार, NCRT के किताबे अब किस एकमर्स पोर्टल से भी मिलेंगी, उप्सन A है Amazon, उप्सन B है Flipkart, उप्सन C है Miso, और उप्सन D है Snapdale, इसका सही अंसर होगा Amazon, किसान समचार के संस्थापक कौन थे, उप्सन A है स्वारूपनंद, उप्सन B है स्वामी सर्दानंद, उप्सन C है उप्सन B है एक जनवरी 1922, उप्सन C है एक जनवरी 1921 और उप्सन D है एक जनवरी 1924, इसका सही अंसर होगा एक जनवरी 1923, बीते दिन हमारे द्वारा पुछे गए सवाल का जवाब आप लोगों में से, बहुत लोगों ने अमारे कमेंट बॉक्स सेक्षन में लिख कर दि जिन्हों ने हमारे द्वारा पुछे गए सवाल का जवाब दिया है, उनके नाम है अब्दुलमनान, नूनु गोलु कुमार, मोतिलाल कुमार, राजकी सुर मैतु, पंकज कुमार, राजीव कुमार, उपेंदर हांसदा, राम नौबी माजी, रभी कुमार, राम, सुजीत स पिसरा, राहुल मोर्या, कुस कुमार यादो, और इसी के साथ बढ़ते हैं आज की सवाल की ओर, और आज का सवाल ये है, कि दुरगा पुजा में आप कहां घुमने का प्लान बना रहे हैं, आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिग कर जरूर बताएगा, आ